Welcome back to the channel guys. आज हम लोग बात करेंगे PM Modi का फ्रंट फुट में जाके यूएस के सॉइल में यूएस के अगेंस्ट में कैसे छक्का लगाया है उसको लेके। आप बोलेंगे PM Modi कब से क्रिकेट खेल रहे हैं? ऑब्वियसली PM Modi क्रिकेट नहीं खेलते, मगर PM Modi अपना जो गेम है उसमें वन ऑफ the best है और ये एक बार फिर से प्रूफ हो गया और इस बार हुआ यूएस के सॉइल में। आप पूछेंगे एग्जैक्टली हुआ क्या है भाई, ये तो बताओ। प्रेजेंटली हम लोग को पता था कि हम लोग के जो पीएम है वो यूएस गए थे अपना विजिट में, जो क्वाड का मीटिंग होने वाला था, और वहाँ सिर्फ क्वाड का मीटिंग नहीं, वहाँ बहुत सारा मीटिंग हुआ। तो PM Modi भी अपने तरफ से डिफरेंट जो मीटिंग है उसमें भी पार्टिसिपेट किया। डिफरेंट जो संगठन है, डिफरेंट टाइप ऑफ जो ग्रुप्स है, डिफरेंट टाइप ऑफ जो कंट्री के लीडर्स है, उन लोगों के साथ मिले। इन सारे मीटिंग्स में one of the major meeting था जो PM Modi ने किया जो यूएस के सिख संगठन है उन लोगों के साथ, जिसमें अगर देखा जाए डिफरेंट टाइप ऑफ जो यूएस के जो Sikh Leaders है उन लोगों के साथ PM Modi मिले और उन लोगों के साथ एक लंबा कन्वर्सेशन हुआ, जिससे हम लोग जज कर सकते हैं कि आज के डेट में इंडिया ऐसा कोई कंट्री रहा नहीं जहां कोई भी मुंह उठा के इंडिया के अगेंस्ट में एक प्रोपागेंडा रन करेगा और इंडिया चुपचाप वो सुन लेगा या फिर इंडिया उसका कुछ प्रोटेस्ट नहीं करेगा। ये जो डिफेंसिव जो इंडिया का मूड था ये चेंज हो गया बहुत पहले ही और अभी जो है ये ऑफेंसिव मूड में कन्वर्ट हो गया। और अभी तो देखने को मिल गया कि भाई यूएस के सॉइल में रह के PM Modi वहीं से इंडिया के लिए छक्का लगा दिया। अब कैसे ये क्या हुआ नहीं हुआ पूरा डिटेल्स जो है आपसे आगे जाके वीडियो में डिस्कस कर, मगर उससे पहले थोड़ा सा कुछ फैक्ट बताते हैं आपको एग्जैक्टली यूएस को लेके। आज के डेट में अगर हम लोग देखें यूएस के साथ इंडिया का जो दोस्ती है बहुत ही बढ़िया है, एकदम शानदार है, जिसमें यूएस जो क्वाड मीटिंग होने वाला था उसमें इंडिया को बोला कि भाई आप तो क्वाड का बॉस हो। On the other side US अभी इंटरेस्टेड है कि इंडिया के साथ मिलकर कैसे मिलिट्री सेमीकंडक्टर या फिर चिप्स बना जाए। हो सकता है कि ये दुनिया का सबसे बड़ा चिप मैन्युफैक्चरिंग यूनिट बने, अभी इसमें कुछ कंफर्मेशन नहीं है। ऑन the other side अगर देखा जाए यूएस और भी इंटरेस्ट शो किया है कि यूएस चाहता है कि प्रेजेंटली इंडिया जो है ज़्यादातर जो डिफेंस डील है वो यूएस के साथ करे। मतलब अगर देखा जाए तो इंडिया का सबसे जो बेस्ट फ्रेंड है अकॉर्डिंग टू यूएस वो है यूएस। कुछ भी जरूरत है इंडिया यूएस को बोल सकता है और यूएस जो है वो जरूरत तुरंत पूरा कर देगा। तो ये था सिक्के का एक पहलू। दूसरा पहलू अभी अगर टॉस करते तो आपको दूसरा पहलू भी देखने को मिलता है। PM Modi जब यूएस विजिट करने वाले थे, बस उससे कुछ घंटे पहले अगर आप देखें at that point of time White House में एक मीटिंग ऑर्गेनाइज किया गया यूएस के द्वारा, और ये व्हाइट हाउस के हिस्ट्री में फर्स्ट टाइम था कि जो प्रो खालिस्तानी लीडर्स है उन लोगों को व्हाइट हाउस में बुलाया गया, उन लोगों में एक मीटिंग ऑर्गेनाइज किया गया यूएस गवर्नमेंट के द्वारा। इस मीटिंग में डॉक्टर pritpal singh को भी बुलाया गया, वो प्रेजेंटली जो खालिस्तानी मूवमेंट है उसके साथ कनेक्टेड है। On the other side US government के द्वारा कहा गया उनको कि आगे जाके खालिस्तानी मूवमेंट को लेके इंडियन गवर्नमेंट के साथ यूएस गवर्नमेंट का जो कोई भी बात होगा वो बात उनके साथ शेयर किया जाएगा। अब जब व्हाइट हाउस में ये सब कुछ चल रहा था उस टाइम में मोदी जी यूएस ट्रैवल कर रहे थे और यूएस में पहुंचने वाले थे और कुछ ही देर में मोदी जी यूएस में पहुंच गए। उसके बाद यूएस के साथ इंडिया का डिफरेंट टाइप ऑफ डील हुआ, on the other side Quad का मीटिंग हुआ जिसमें यूएस ने अपने तरफ से बोला कि भाई हम लोग जो है मिलिट्री सेमीकंडक्टर प्रोडक्शन करेंगे इंडिया में, आगे जाके हम लोग इंडिया में ये प्रोडक्शन हो, मेड इन इंडिया हो, ये भी देखेंगे। साथ ही साथ आपके साथ डिफरेंट टाइप ऑफ जो डिफेंस डील है वो भी हम लोग आपके साथ करेंगे। ऑन the other side अगर हम लोग थोड़ा सा पास्ट में जाए तो हम लोग को पता है कि हमारे जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर है ajit doval साहब, वो रशिया गए थे, वो पुतिन से मिला और पुतिन को वो डिफरेंट टाइप ऑफ जो कम्युनिकेशन था वो ब्रीफ किया। तो ये जो रशिया में ajit doval साहब का विजिट था उसके बाद ही अचानक से यूएस ये प्रो खालिस्तानी मूवमेंट को लेके या फिर जो पन्नू का असैसिनेशन का जो केस था उसको लेके ज़्यादा एक्टिव हो गया। अब क्यों हुआ, इसके पीछे एग्जैक्टली रीजन क्या है, रीजन क्या है ये यूएस को ही पता है। ऑन the other side जो फ्रंट फेस है यूएस का, उसमें यूएस शो कर रहा है कि भाई हम लोग तो इंडिया के बहुत ही अच्छा दोस्त है और हम लोग हर किसी वे में इंडिया को हेल्प करना चाहते हैं, इंडिया का इकोनॉमी ग्रो, इसमें भी हम लोग बहुत ज़्यादा इंटरेस्टेड है। तो यूएस गवर्नमेंट के तरफ से एक समन इशू किया गया और उसके बाद ही यूएस गवर्नमेंट ने ये जो प्रो खालिस्तानी लीडर्स के जो मीटिंग था व्हाइट हाउस में वो ऑर्गेनाइज किया। इसके बाद मोदी जी यूएस पहुंच गए, क्वाड का मीटिंग हुआ, डिफरेंट अदर्स जो मीटिंग था वो हो गया। अब ये सब बात जो है ये मोदी जी को पता था कि भाई यूएस में मैं आने से पहले क्या हो रहा है, यूएस क्या कर सकता है, इतना साल से देख रहे हैं, उसको भी पता है कि आगे वाला क्या है। तो मोदी जी अपने तरफ से ये जो सेमीकंडक्टर का डील था उसमें भी साइन किया, क्वाड में जो मीटिंग था सब कुछ कंप्लीट किया। उसके बाद मोदी जी बोला कि भाई हम लोग को और भी कुछ मीटिंग्स करनी है। अब ये मीटिंग किसके साथ किया, ये मीटिंग मोदी जी डिफरेंट जो सिख संगठन है यूएस में उन लोगों के साथ किया, उन लोगों के जो लीडर्स है उन लोगों के साथ मोदी जी मिले, एक लंबा कन्वर्सेशन हुआ सबके साथ, जो एग्जैक्ट जो इश्यूज था या फिर जो डिस्कशन था सब कुछ हुआ। इस मीटिंग में विस्कन सिंह दर्शन, दर्शन सिंह धालीवाल और जयदीप सिंह जस्सी जो कि यूएस का जो सिख संगठन है उसके प्रेसिडेंट है, वो वहाँ प्रेजेंट थे। तो उन लोगों के साथ मोदी जी का बहुत ही अच्छा मीटिंग हुआ। मोदी जी बहुत टाइम से उन लोगों के साथ बात किया। At that point of time उन लोगों का कहना था कि मोदी जी अपने कार्यकाल में सिखों के लिए जो किया है वो प्रीवियस कोई भी पीएम ने नहीं किया। आज के डेट में अगर देखा जाए, कतार सिंह जो कॉरिडोर है जो पाकिस्तान में है उसको खोलना, गुरु नानक जी का 550 बर्थडे को ग्रैंड सेलिब्रेशन में कन्वर्ट करना, जो सिख ब्लैकलिस्टेड है दुनिया में, जो लोग इंडिया में वापस आ नहीं सकते थे at that point of time, उन लोगों के हेल्प करना, उन लोगों का जो ब्लैकलिस्टेड है उनको हटाना, फिर उन लोगों को इंडिया वापस लाना। इसके अलावा भी अगर देखा जाए 1984 में जो सिख के ऊपर जेनोसाइड हुआ था उसका जस्टिस दिलाना, ये सब मोदी जी के कार्यकाल में ही हुआ है और मोदी जी ये सब करने में बहुत हेल्प किया है। तो आज के डेट में अगर देखा जाए जो सिख है वो इंडिया में सबसे ज्यादा सेफेस्ट पोजीशन में है। ऑन the other side उन लोगों का कहना था कि बहुत ही जल्दी हम लोग इंडिया जाएंगे और इंडिया जाके हम लोग बात करेंगे एग्जैक्टली सिख जो यूएस में है उन लोगों का कंडीशन क्या है या फिर उन लोगों के साथ कैसे ट्रीटमेंट किया जाता है। होपफुली ये सारे जो लीडर्स है ये बहुत ही जल्दी इंडिया आएंगे, फिर उन लोगों के साथ डिस्कशन होगा और हो सकता है कुछ आगे स्टेप लिया जाए। ऑन the other side अगर हम लोग देखें, बहुत ही पहले से, आज नहीं एग्जैक्टली ये यूएस का हैबिट ही है, बहुत ही पहले से उन लोगों का हैबिट है कि डिफरेंट कंट्री में डिफरेंट प्रोपेगेंडा रन करना।
और उसी प्रोपेगेंडा के ऊपर खड़ा होके वो लोग डिफरेंट कंट्री के ऊपर जो छड़ी है उसको घुमाना। मगर इस बार जो है यूएस ने ये ट्राई किया था, क्योंकि अगर हम लोग देखें जो पन्नू का केस है ये बहुत ही पुराना है, बहुत पुराना है। अचानक से ये केस कैसे आ गया? अगर हम लोग देखें डिफरेंट टाइम में यूएस हमेशा कोशिश करता है कि इंडिया में different type of propaganda run हो, जिसमें अगर ये पन्नू का केस देख ले, इसमें ajit doval साहब हमारे तरफ से क्लीन एंड क्लियर बोल दिया है कि भाई हम लोगों के तरफ से अभी तक पन्नू के अगेंस्ट में कोई भी एक्शन नहीं लिया गया है। ऑन the other side अगर हम लोग देखें यूएस डिफरेंट टाइम में डिफरेंट टाइप ऑफ जो प्रोपेगेंडा है वो इंडिया के अगेंस्ट में रन करता है। सिर्फ इस बार नहीं, जो खालिस्तानी मूवमेंट है ये नहीं, हम लोग अगर कुछ दिन पहले देखें हम लोग के जो अपोजिशन लीडर है राहुल गांधी, वो यूएस गए, उन्होंने कहा कि भाई इंडिया में सिखों के ऊपर अगर कोई पगड़ी पहनता है या फिर कोई कड़ा पहनता है at that point of time इसके ऊपर रेस्ट्रिक्शन है, जिसको आगे आके पन्नू ने बहुत स्टैंड लिया है राहुल गांधी के साथ, और उन लोगों ने कहा हाँ भाई इंडिया का जो सिचुएशन है ये तो खराब है, ये होना नहीं चाहिए और ये जो है इसमें भी मतलब बहुत गलत हो रहा है। तो ऑब्वियसली ये जो बात है ये सही नहीं है। आज हम लोगों को पता है कि इंडिया में एग्जैक्टली सिखों का क्या कंडीशन है। On the other side US जो है वो अपने तरफ से हमेशा कोशिश करता रहता है कि भाई कुछ भी हो हम लोग को कैसे भी करके कुछ ना कुछ प्रोपेगेंडा रन करना है, मतलब इंडिया को अपने नीचे रखना है, इंडिया को दबा के रखना है, इंडिया कुछ बोल नहीं सकता। मगर इस बार ऐसा नहीं हुआ। इस बार हमारे पीएम श्री नरेंद्र मोदी जी ने यूएस के सॉइल में रह के यूएस के जो सिख के लीडर्स है, मतलब जो सिख संगठन है उनके जो लीडर्स है उनके साथ बात किया और वो लोग मोदी जी को अप्रिशिएट किए कि इंडिया में जो लाइफ है सिखों का वो बहुत ही अच्छा है और मोदी जी आज तक सिखों के लिए जो जो भी किया है सब वो लोग एक साथ बोला। ऑन the other side वो लोग इंडिया भी आना चाहता है क्योंकि मोदी जी के साथ बात करना है about the Sikh life in US। तो होपफुली ये वीडियो आपको इंटरेस्टिंग लगा। अगर ऐसे ही इंडिया का ग्रोथ होता रहा है तो ऑब्वियसली हम लोग को बहुत ही खुशी मिलता है। ऑन the other side इस बार हम लोग के पीएम ने जो स्टेप लिया है, होपफुली पीएम हमेशा कोई भी इंसिडेंट हो इंडिया के तरफ से ऐसे ही स्टेप लेगा जिससे इंडिया और भी फास्ट ग्रो कर पाएगा। अगर आपको ये वीडियो इंटरेस्टिंग लगा है तो मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा मेरा YouTube channel that is Atanu Paul ATANU space POL को जाकर सब्सक्राइब कीजिए। Different type of interesting videos वहां आपको मिलने वाला है। जो वीडियो आपको सबसे अच्छा लगता है वो अपने लाइफ के जो स्पेशल पर्सन है उनके साथ शेयर कीजिए, क्योंकि इससे क्या होता है आपका जो टेस्ट है उन तक पहुंचता है कि आपको क्या देखना अच्छा लगता है। ऑन the other side हम लोग जैसे जो क्रिएटर है हम लोग का जो रोजी रोटी है वो चलता रहता है। जब भी चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं जो बेल आइकन है उसमें भी क्लिक कर दीजिएगा, क्योंकि इससे क्या होगा जब भी वीडियो आएगा जिस टाइम में भी आए आपके पास इंस्टेंट नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा और आप वो वीडियो देख पाएंगे। आज ये वीडियो देखने के लिए बहुत सारा धन्यवाद।